Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। दोस्तों इस Class में हम लोग पढ़ने वाले हैं Human Eye यानी मानव नेत्र के बारे में। दोस्तों इससे आप लोगों को एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगे, चाहे आप लोग Railway का कोई सा भी एग्जाम दे लीजिए, ALP, technician, JE, group D. तो इस Class से आप लोगों को Human Eye आप लोगों का पूरा कवर हो जाएगा। आप लोगों का एक भी क्वेश्चन गलत होने वाला नहीं है। ध्यान से आप लोग इसको समझिएगा, सब कुछ हम लोग समझेंगे, सारी बीमारी के बारे में, हमारी आंख के स्ट्रक्चर के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊं कि फ्रंट से आप लोग देखेंगे तो ये आप लोगों को आई कुछ इस प्रकार से नजर आएगी। ये आप लोगों का फ्रंट व्यू है, लेकिन आपकी आंख में मतलब ये आपको फ्रंट से आप लोगों को केवल इतना ही पार्ट नजर आएगा। ये जो काला वाला पार्ट है जिसे आप लोग प्यूपिल बोलते हैं, ये आपको नजर आएगा, लेकिन एक्चुअली में इसके पीछे का जो पार्ट है वो आपको दिखेगा नहीं, और वहीं पर आप लोगों को मैक्सिमम पार्ट है आप लोगों के आई के। तो हम लोगों को इसको जब साइड से देखोगे ना, ये तो आप लोग फ्रंट से देखोगे, अब मैं ऐसा खड़ा हूं, जब आप लोग साइड से देखोगे तब आप लोगों की आंख में क्या-क्या होगा, कुछ इस प्रकार से आप लोगों की आंख, आंख नजर आएगी जब आप लोग इसको साइड से देखोगे। तो अगर आप लोगों को मानव नेत्र की संरचना समझनी है तो आप लोगों को साइड व्यू से ही समझनी पड़ेगी, फ्रंट व्यू से काम नहीं चलने वाला। तो स्टार्ट करें। सबसे पहले हम लोग मानव नेत्र की स्ट्रक्चर समझते हैं, संरचना समझते हैं, इसमें क्या-क्या होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों अगर मानव नेत्र की बात करें ना, तो Human Eye दोस्तों एक बॉल की जैसी है। किसकी जैसी है? एक बॉल की जैसी है, बॉल की जैसी है। तो हमारे Human Eye की जो सबसे आउटर लेयर है, ये सबसे भारी वाली लेयर दोस्तों, इसको आप लोग क्या बोलते हैं? इस आउटर लेयर को आप लोग बोलते हैं दोस्तों क्या? स्क्लेरा। ध्यान रखिए क्या बोलते हैं? स्क्लेरा बोलते हैं, ठीक है। एक सेकंड रुकिए, ये क्लिक क्यों नहीं हो रहा नंबर वन पॉइंट पे? चलिए ठीक है, क्या बोलते हैं दोस्तों? स्क्लेरा बोलते हैं, ठीक है। ध्यान रखिएगा क्या बोलते हैं? स्क्लेरा बोलते हैं। इसके जस्ट अंदर वाली लेयर है, इसके जो अंदर वाली लेयर है, ये जो सेकंड नंबर की है, ये आप लोगों का कहलाता है दोस्तों इनर स्क्लेरा। क्या बोलते हैं? इनर स्क्लेरा, या आप लोग इसको आंतरिक स्क्लेरा भी बोल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। Human Eye की सबसे आउटर लेयर को आपने बोल दिया स्क्लेरा, इसके अंदर वाली जो लेयर है इसे आप लोग बोलते हैं इनर स्क्लेरा। दोस्तों इसके अंदर एक और लेयर है, टोटल तीन लेयर होती है। जो सबसे अंदर वाली लेयर है उसका दोस्तों नाम क्या है? रेटिना।
जिसे आप लोग दृष्टि पटल भी बोलते हैं, ठीक है, हिंदी में रेटिना या इसको दृष्टि पटल भी बोलते हैं। एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों, स्क्लेरा का काम क्या है, ये मानव नेत्र को क्या दे रही है, प्रोटेक्शन दे रही है। सबसे आउटर लेयर है, सबसे आउटर लेयर है, तो पूरी मानव नेत्र को आप लोगों का मैं बोलूं सेफ्टी देने का काम कौन कर रहा है, वो आप लोगों का स्क्लेरा कर रहा है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद में हम लोग बात करते हैं, ये मानव नेत्र में आप लोग देखोगे, ये आप लोगों स्टार्टिंग में देखोगे ना, ये थोड़ा सा कुछ प्रोजेक्शन, कुछ उभार नजर आ रहा है क्या, इसी को आप लोग क्या बोलते हैं, कॉर्निया बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कॉर्निया बोलते हैं। कई बार आप लोगों से एग्जाम में पूछा जाता है कि जैसे हम लोग जब भी बोलते हैं ना कि इसने नेत्रदान कर दिया, तो जब भी नेत्रदान किया जाता है उसमें नेत्र के कौन से पार्ट का दान होता है, ध्यान रखिएगा कॉर्निया का होता है। हम लोग बोलते हैं ना इस व्यक्ति की आंख खराब हो गई, बेसिकली उसका क्या खराब हो जाता है, कॉर्निया खराब हो जाता है। बहुत बढ़िया, चलिए इसके बाद में बात करते हैं दोस्तों, हमारी आई के अंदर क्या होता है, एक लेंस होता है, ठीक है। कौन सा लेंस होता है, वो आप लोगों का कॉन्वेक्स लेंस होता है, उत्तल लेंस होता है, है ना। लेंस दो प्रकार के होते हैं ना, देखो कॉन्वेक्स लेंस कैसा होता है, ऐसा होता है, बीच में से मोटा किनारों से पतला, जबकि कॉनकेव अवतल कैसा होता है, बीच में से पतला किनारों से मोटा। दोस्तों कॉन्वेक्स लेंस, उत्तल लेंस क्या करता है, जब इस पे प्रकाश की किरणें आती है ना, इसको क्या कर देता है, ये कन्वर्ज करता है, संकुचित करता है। जबकि कॉनकेव अवतल लेंस क्या करता है, जब इस पे प्रकाश की किरणें आती है उसको फैला देता है, उसको डाइवर्ज कर देता है। चलिए ठीक है, इसके बाद में दोस्तों अगर आप लोग ध्यान से देखोगे, ये कॉन्वेक्स लेंस होती है ना, इसके नीचे और ऊपर है ना, मतलब ये जो कॉन्वेक्स लेंस होता है ना, इसके ऊपर और इसके नीचे क्या होती है, कुछ मसल्स होती है, जिसे आप लोग बोलते हैं सिलेरी मसल्स। क्या बोलते हैं, सिलेरी मसल्स, यानी सिलेरी मांसपेशी। ध्यान रखिए दोस्तों, ये मसल्स क्या करती है, इस लेंस को कंप्रेस करती है, है ना, ऐसे इसको दबाती है और इसको खींचती है। तो इसको कंप्रेस और इलोंगेट करने का काम कौन करता है, आप लोगों का सिलेरी मसल्स करती है। सिलेरी मसल्स फिर मैं बता रहा हूं, लेंस को आप लोगों को दबाती है और इसको खींचती है। तो इसको लेंस को कंप्रेस करने का और इलोंगेट करने का काम किसका है, आप लोगों का सिलेरी मसल्स का है। दोस्तों इसके बाद में ये जो ब्लैक कलर का आप लोग डॉट देख पा रहे हो, है ना, अगर आप लोग फ्रंट से देखोगे तो ये जो डॉट सा होता है ना बीच में बिंदु सा जो होता है, वो क्या होता है, आप लोगों का प्यूपिल होता है। तो सेवन नंबर का जो हो जाएगा वो हो जाएगा आप लोगों का प्यूपिल, जिसे आप लोग हिंदी में पुतली भी बोलते हो। देखिए दोस्तों, जब आप लोग फ्रंट से देखोगे ना जैसे, तो आप लोगों के बीच में एक डॉट सा नजर आएगा, डॉट है ना, तो ये ही क्या है, आप लोगों का प्यूपिल है। और प्यूपिल जिस पार्ट से घिरा हुआ है, ध्यान से आप लोग समझिएगा, प्यूपिल जिस पार्ट से घिरा हुआ है, जिस पार्ट से घिरा हुआ है, या प्यूपिल के चारों ओर का पार्ट क्या कहलाएगा आप लोगों का, ये जो यहां पर आप लोग साइड व्यू में जो आप लोग देख रहे हो ब्लू कलर का है ना, यहां पर मैंने इस येलो कलर से दर्शाया है, ये क्या हो जाएगा आप लोगों का आइरिस हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, आइरिस हो जाएगा। अब एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, ये जो प्यूपिल होता है ना, ये बीच में जो डॉट है, इसका साइज क्या होता रहता है, बढ़ता रहता है, कम होता रहता है, ठीक है। इसका साइज ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। हमारे मानव नेत्र के अंदर जो लाइट प्रकाश एंटर करता है वो इस किससे, प्यूपिल से ही करता है। तो अगर प्यूपिल का साइज बड़ा होगा तो ज्यादा लाइट एंटर करेगी, प्यूपिल का साइज छोटा होगा तो कम लाइट एंटर करेगी। लेकिन दोस्तों ये साइज बड़े से छोटा या छोटे से बड़ा एक सेकंड में नहीं होता, इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, दो तीन सेकंड लगते हैं। तो आपने कभी देखा होगा जब आप लोग मूवी हॉल से जस्ट बाहर आते हो तो आप लोगों की आंखों में काफी जलन सी होती है, ऐसा होता है क्या? या जस्ट इसका उल्टा, जब आप लोग मूवी हॉल में जाते हो या किसी अंधेरे वाली जगह जाते हो तो आप लोगों को एकदम से कुछ दिखता नहीं है, फिर एक दो सेकंड में आप लोगों को दिखना स्टार्ट होगा। ऐसा क्यों होता है? देखिए, जब आप लोग मूवी हॉल के बाहर थे तो बाहर बहुत ज्यादा लाइट थी, बहुत ज्यादा प्रकाश थी, तो प्यूपिल का साइज वहां पर कम होता है, क्योंकि इतना सारा प्रकाश है, आंख में आसानी से एंटर कर जाएगा, प्यूपिल का साइज कम भी होगा तो। लेकिन जैसे ही आप लोग मूवी हॉल के अंदर गए, वहां पर अंधेरा था, लाइट बहुत कम थी, तो दोस्तों लाइट कम थी तो वो जो आप लोगों के प्यूपिल का साइज कम था उसमें से वैसे लाइट कम थी, ऊपर से साइज भी कम, तो अंदर लाइट एंटर नहीं कर पाएगी, आप लोगों को दिखेगा नहीं। तो वहां पर धीरे धीरे जब प्यूपिल का साइज बड़ा होगा तो वहां पर जब लाइट अंदर एंटर करेगी तब आप लोगों को दिखना शुरू होगा। तो जब आप लोग मूवी हॉल के अंदर होते हो वहां पर आपकी प्यूपिल का साइज ज्यादा होता है, क्योंकि लाइट वैसे कम होती है तो प्यूपिल का साइज बढ़ाना पड़ेगा, जो भी लाइट हो अंदर एंटर कर जाए। अब आप लोग जैसे मान लीजिए गर्मियों के दिनों में आपने देखा होगा, जैसे आप लोग मूवी हॉल से बाहर आते हो तो प्यूपिल का साइज क्या था, ज्यादा था। अब जैसे ही बाहर आए वहां पर बहुत ज्यादा लाइट है, तो जैसे इतनी सारी लाइट आप लोगों के एंटर करेगी, प्यूपिल का साइज ज्यादा है, ज्यादा लाइट एंटर कर जाएगी ना, तो दोस्तों आप लोगों को आंखों में क्या होगी, इरिटेशन होगी, कुछ बर्निंग होगी, कुछ जलन होगी। बहुत बढ़िया, क्या बात है सर, बिल्कुल समझ में आ गया, कहीं कोई दिक्कत मुझे नहीं है। आ गया, आ गया, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं दोस्तों, ये जो लेंस है और ये जो रेटिना है, इसके बीच में एक लिक्विड भरा होता है। इस लिक्विड का नाम क्या होता है, क्या होता है, विट्रियस ह्यूमर। शॉर्ट में लिख दूं, लिख देता हूं भाई वीएच, हिंदी में आप लोग इसे बोलते हैं काचाभ द्रव। क्या बोलते हैं, काचाभ द्रव। सिमिलरली क्या होता है, ये जो आप लोगों का, ध्यान से आप लोग समझिएगा, ठीक है, ये जो आप लोगों का आइरिस होता है ना, आइरिस, ये जो आइरिस होता है और जो आपका लेंस होता है, यहां पर भी एक लिक्विड होता है जिसे आप लोग क्या बोलते हैं, एक्वियस ह्यूमर, यानी कौन सा, जलीय द्रव है ना। अभी मैं आपको बता दूंगा, टेंशन मत लीजिए। चलो आ जाओ दोस्तों, बात करते हैं कि यार हमारी बॉडी में, हमारी आंख में किसी भी वस्तु की फोटो कैसी बनती है, इमेज कैसे बनती है, ये बताओ।
जैसे आपने, मैंने पेन देखा तो उस पेन की इमेज कैसे बनी मेरी आंख के अंदर, आइए इसकी वर्किंग समझाता हूं। पहले Human Eye की वर्किंग देखो, ये आपका आउटर पार्ट कॉर्निया हो गया, ये Human Eye की कुछ बॉल, ये बॉल का कुछ इस प्रकार से स्ट्रक्चर हो गया। सबसे इनर वाली जो लेयर होती है, है ना, जैसे सबसे आउटर लेयर तो हो गई स्क्लेरा, इसके अंदर एक और लेयर होती है जिसे आप लोग बोलते हैं इनर स्क्लेरा। इसके अंदर एक और लेयर होती है जिसे आप लोग क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, रेटिना बोलते हैं। क्या बोलते हैं, रेटिना बोलते हैं। अब देखो दोस्तों, मेरी बात को ध्यान से आप लोग समझिएगा, ठीक है, मेरी बात को आप लोग ध्यान से समझिएगा। जैसे मान लो हमारी आई के अंदर कौन सा लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है, उत्तल लेंस है। मान लीजिए दोस्तों आपने अपनी आंख के सामने रखा कोई पेन रखा या कोई भी वस्तु रखी, तो दोस्तों कोई भी वस्तु रखोगे ना तो इससे क्या होती है, जब प्रकाश किरणें, प्रकाश किरणें जब हमारी आई के अंदर जाती है तो कॉन्वेक्स लेंस, उत्तल लेंस का काम क्या है, प्रकाश किरणों को कन्वर्ज करना। तो प्रकाश किरणों को क्या कर देता है, कन्वर्ज कर देता है। और प्रकाश किरणें कन्वर्ज होके कहां पर मिलती है, रेटिना पर मिलती है। तो जहां पर लाइट रे मिलती है वहां पर इमेज बनती है। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए इमेज यानी प्रतिबिंब कहां बना, कहां बना, कहां बना, आप लोग बोलोगे सर रेटिना पर बना। कहां पर बना, रेटिना पर बना। क्या ये रे जो है प्रकाश किरणें क्या सही में मिली क्या? बिल्कुल सर सही में मिली, रियल में मिली। तो जब सही में मिलती है, वास्तविक में मिलती है, तो इमेज कैसी बनती है, रियल बनती है, वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। दोस्तों ध्यान रखिएगा, रियल इमेज हमेशा उल्टी होती है, इन्वर्टेड होती है। अब आपके मन में एक डाउट आएगा क्या कि सर ये सीधा पेन है, मुझे तो सीधा ही दिखाई दे रहा है, आप लोग बोल रहे हो इमेज उल्टी बनती है। देखिए होता क्या है, इमेज बनती उल्टी ही है, इन्वर्टेड ही बनती है, लेकिन यहां से ब्रेन में सिग्नल कुछ इस प्रकार जाते हैं कि ब्रेन इसको सीधा रीड करता है। समझ में आ गई बात को? ब्रेन इसको क्या करेगा, सीधा रीड करेगा। क्या बात है सर, बहुत बढ़िया। दोस्तों एक दो कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को और बता देता हूं। कई बार क्या होता है, इमेज जो होती है वो रेटिना पर नहीं बनके रेटिना के पीछे बनती है, तब भी दिक्कत है, ये भी एक बीमारी है। कई बार क्या होती है, पहले ही बन जाती है, इधर ही बन जाती है, ये भी एक दिक्कत है, ये भी बीमारी है। तो Human Eye में अलग-अलग डिफेक्ट होते हैं, उसके बारे में हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है। दोस्तों कभी आपने सुना है कि इसकी आंख का रंग नीला है, इसका भूरा है, इसका काला है? एक्चुअली में कोई भी पदार्थ का रंग जो होता है, मतलब कोई भी रंग होता है ना, वो किसी ना किसी वजह से तो होता है। जैसे टमाटर का लाल रंग क्या है, जरूर टमाटर में कुछ ना कुछ पाया जा रहा होगा तभी उसका रंग लाल है।
भाई आम, आम में वो चीज नहीं होगी तभी आम का रंग लाल नहीं है। तो जैसे टमाटर का जो लाल रंग होता है वो किस वजह से होता है? लाइकोपीन की वजह से होता है, लाइकोपीन पिगमेंट की वजह से होता है। हमारी स्किन का ये कलर किस वजह से होता है? मेलेनिन पिगमेंट की वजह से होता है। वैसे ही आंख के रंग के लिए जो रेस्पॉन्सिबल पिगमेंट होते हैं, जो ये वर्णक होते हैं, वो कहां पर पाए जाते हैं? आइरिस में पाए जाते हैं, ध्यान रखिएगा। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए मानव नेत्र का अलग-अलग रंग किसकी वजह से होता है, आप लोग बोलेंगे उनके आइरिस में, उनके आइरिस की वजह से होता है। किसी के आइरिस में, अ, रेड, ये ब्लैक कलर वाले पिगमेंट पाए जाते हैं, किसी के आई में ब्राउन कलर वाले पाए जाते हैं। तो उस प्रकार से उनकी आंखों का रंग अलग-अलग हो जाता है। समझ में आ गई बात को? क्लियर है? चले आगे आ जाओ। अब बात करते हैं दोस्तों मानव नेत्र के दोष, कौन-कौन सी डिजीज हो सकती है। दोस्तों मेजरली तीन डिजीज देखी जाती है, ठीक है। एक तो है आप लोगों का मायोपिया, जिसे आप लोग नियर साइटनेस या निकट दृष्टि दोष के नाम से भी जानते हैं। इसमें होता क्या है सब कुछ डिस्कस करेंगे। एक होता है दोस्तों आप लोगों का हाइपरमेट्रोपिया, जिसे आप लोग दीर्घ दृष्टि दोष या दूर दृष्टि दोष भी बोलते हैं, इंग्लिश में लॉन्ग साइटनेस भी बोलते हैं। एक होता है आप लोगों का प्रेस्बोपिया। सर और भी डिजीज होती है, बिल्कुल दो और <coughs> दो और होती, होती है, एक ग्लूकोमा और एक आप लोगों का कैटरेक्ट। आइए उसके बारे में डिस्कस करेंगे। पहले इन तीन के बारे में समझते हैं, इन तीनों से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आप लोगों के पूछे जाते हैं। चलिए देखो, सबसे पहले बात करते हैं मायोपिया, जिसे आप लोग नियर साइटनेस भी बोलते हैं। दोस्तों इसमें होता क्या है, इस निकट दृष्टि दोष में होता क्या है, निकट की वस्तुएं तो साफ दिखाई देती है, लेकिन दूर की वस्तुएं साफ दिखाई नहीं देती। तो आपके मन में क्वेश्चन आएगा फिर सर इसको निकट दृष्टि दोष क्यों बोल रहे हैं, अभी मैं आपको समझाऊंगा, टेंशन मत लो। देखो एक्चुअली में मैं फिर से बता देता हूं, इसमें होता क्या है, आपको पास की वस्तु है, निकट की वस्तु है तो साफ देख पाते हो, लेकिन जो दूर की वस्तुएं होती है ना वो आप लोग साफ नहीं देख पाते, वो आपको ब्लर दिखती है, साफ दिखाई नहीं देती। सर इसके पीछे कारण क्या है? देखो इसके पीछे मैं आपको कारण समझाता हूं। देखो नॉर्मली Human Eye में क्या होता है वो मैंने आप लोगों को पिछली स्लाइड में समझाया। दोस्तों इसमें क्या होता है, जिस व्यक्ति को मायोपिया होता है ना, निकट दृष्टि दोष होता है, उसमें क्या होता है, ये जो कॉन्वेक्स लेंस है ना, ये कुछ ज्यादा ही कन्वर्ज कर देता है। वो इतना कन्वर्ज कर देता है प्रकाश की किरणें को कि जो प्रकाश किरणें मिलनी यहां पर चाहिए थी वो पहले ही मिल जाती है। तो इमेज कहां पर बन रही है, रेटिना से पहले ही बन गई, बननी रेटिना पर चाहिए थी, रेटिना से पहले ही बन गई, या मैं बोलूं लेंस के बहुत निकट बन गई, इसीलिए हम लोग इसको निकट दृष्टि दोष बोल रहे हैं। तो एक्चुअली नॉर्मली क्या होना चाहिए था, जो ये लेंस से प्रकाश किरणें आती है ना, लेंस कन्वर्ज करके कहां पर मिला रहा था, रेटिना पर मिला रहा था, इमेज रेटिना पर बन रही थी। लेकिन जिस व्यक्ति को मायोपिया होता है उसमें इमेज कहां पर बनती है, आप लोगों की पहले ही बन जाती है, इधर ही बन जाती है, लेंस के निकट ही बन जाती है। समझ में आ गई बात को, क्लियर है? चलिए तो आप मुझे बताइए इसका कारण क्या हो सकता है।
मतलब किसी व्यक्ति को पास का नहीं दिखाई, ये सॉरी, आज किसी व्यक्ति को निकट दृष्टि दोष है, दूर का नहीं दिखाई दे रहा, इसके पीछे क्या कारण हो सकता है दोस्तों? इसके कई कारण हो सकते हैं। जैसे क्या है, एक चीज मुझे बताओ, नॉर्मली Human Eye में क्या होता है सर? ये कॉन्वेक्स लेंस है, प्रकाश किरणों को यहां पर कन्वर्ज कर देगा। अगर मान लीजिए आपकी जो आई बॉल है, अगर इसका साइज बढ़ जाए, अगर इसका साइज दोस्तों बढ़ जाए, है ना, तो रेटिना पीछे चल जाएगा अपने आप, इमेज कहां पर बनेगी? यहीं पर बन जाएगी। तो एक कारण तो सर ये हो सकता है कि जो Human Eye है उसका साइज आपका ज्यादा हो जाए, ठीक है। एक कारण ये है कि सर ये कॉन्वेक्स लेंस है ना, ये कुछ ज्यादा ही नाटक कर रहा है सर, ये ये बहुत ज्यादा इसने कन्वर्ज कर दिया, इसकी कन्वर्जिंग पावर बहुत ज्यादा हो जाना। जैसे पहले तो क्या कर रहा था ये, पहले तो सर मान लो ये इस जगह कन्वर्ज कर रहा था रेटिना पर, अब कहां पर कर रहा है सर? ये बहुत ज्यादा कन्वर्ज कर रहा है सर, ये इसके कन्वर्जिंग पावर बहुत ज्यादा हो गई सर, इसने यहीं पर कन्वर्ज कर दिया, रेटिना से पहले ही कन्वर्ज कर दिया। तो दो कारण इसके हो सकते हैं दोस्तों। क्या हो गया, एक तो excessive curvature of the eye lens, मतलब नेत्र लेंस की अत्यधिक वक्रता। इसका मतलब क्या है, मतलब लेंस की पावर ज्यादा हो जाना, है ना, लेंस पहले बहुत ज्यादा कन्वर्ज करा ना, कन्वर्जिंग पावर बहुत ज्यादा हो जाना, ठीक है, समझ में आ गया, ठीक है। दूसरा क्या है, elongation of the eye ball, जो नेत्र गोलक है उसकी साइज में वृद्धि हो जाना, ये इसके दो कारण है। तो आप मुझे एक चीज बताइए, इसका करेक्शन कैसे करोगे? सर बहुत सिंपल है। कैसे सर, एक चीज मुझे बताओ, दिक्कत क्या हो रही है? देखो दिक्कत क्या हो रही है, देखो ध्यान से समझो, दिक्कत ये हो रही है, इमेज कहां पर बन रही है, ये कॉन्वेक्स लेंस क्या कर रहा है, कन्वर्ज बहुत ज्यादा कर रहा है सर। तो एक काम करो, आप लोग कॉन्केव लेंस लगा दो, अवतल लेंस लगा दो। क्यों? क्योंकि देखो कॉन्वेक्स लेंस क्या कर रहा है, जब लाइट रे आ रही है सर इसको बहुत ज्यादा कन्वर्ज कर रहा है। तो एक काम करते हैं, इस कॉन्वेक्स लेंस से पहले एक कॉन्केव लेंस लगा दो, अवतल लेंस लगा दो। क्यों सर? जब प्रकाश किरणें इस पे आएगी ना, कॉन्केव लेंस क्या करता है, डाइवर्ज करता है, तो ये डाइवर्ज करके भेजेगा इसको, पहले ही इसके पास में फैला के भेजेगा। अब बोलेगा ले भाई चल तू अब कर ले, कन्वर्ज कितना करेगा, हमने पहले इसके पास में फैला के भेज दो। तो कॉन्केव लेंस, अवतल लेंस यूज करेंगे, ठीक है। आप लोग देख पा रहे हो मायोपिया में हो क्या रहा है, जैसे ही आप लोग लेंस लगा दोगे अब आपको दूर की चीजें भी साफ दिखाई दे रही है। अगर आप लोग नहीं लगा रहे थे लेंस, ये चश्मा नहीं पहन रहे थे, तो दूर की चीजें साफ नहीं दिखाई दे रही थी, देखो ब्लर दिखाई दे रही थी। जैसे ही चश्मा पहन लिया, जैसे ही आपने कॉन्केव लेंस वाला चश्मा पहन लिया, अब दूर की वस्तुएं भी आपको साफ दिखाई दे रही है। क्लियर है?
सर मैंने ग्रुप डी क्रैक कर लिया पर मेरा कम वेट की वजह से 35 किलोग्राम नहीं उठा पाया, जिसकी वजह से रह गया, तो science का कोर्स कम कर दो। <laughs> समझ में आ गया? चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों हाइपरमेट्रोपिया, जिसे आप लोग दूरदृष्टि दोष भी बोलते हैं। इसमें क्या है, जस्ट एक उल्टा है। इसमें क्या है, ये जो आप लोगों की Human Eye है, बहुत बढ़िया, ठीक है, ये जो कॉन्वेक्स है ना उत्तल लेंस, ये सर कन्वर्ज कर ही नहीं पा रहा, प्रकाश किरणों को कन्वर्ज कर ही नहीं पा रहा रेटिना पर, है ना, पीछे जाके कन्वर्ज कर पा रहा है, इसकी पावर ही कम हो गई, इसकी बस की बात ही नहीं है, वीक पड़ गया। तो क्या होगा हाइपरमेट्रोपिया में, होता क्या है, दूर दृष्टि दोष में दूर की वस्तु तो साफ दिखाई देती है, निकट की नहीं दिखाई देती। तो उसको दूर दृष्टि दोष क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इसमें जो इमेज बन रही है वो लेंस से काफी दूर बन रही है, काफी दूर बन रही है, कहां पर, इसलिए हम लोग इसको दूर दृष्टि दोष बोल रहे हैं, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। तो इसमें हो क्या रहा है, पास की वस्तुओं को साफ नहीं देख पा रहा है, दूर की देख पा रहा है। और एक्चुअली में इसमें हुआ क्या, इसमें ये जो इमेज है ना वो रेटिना पे नहीं बन के रेटिना के पीछे बनी है। तो उसके क्या क्या कारण हो सकते हैं, कारण बताओ सर। हो सकता है Human Eye का बॉल का साइज कम हो जाना। अगर सर बॉल का साइज ही कम हो गया तो इमेज तो पीछे बनेगी ना सर, साइज ही कम हो गया। दूसरा क्या है, आपका जो कॉन्वेक्स लेंस है ना, इसकी पावर कम हो जाना, अच्छे से कन्वर्ज नहीं कर पा रहा। तो अब आप क्या करोगे, एक और लगा लो कॉन्वेक्स लेंस, भाई एक से काम नहीं हो पा रहा, ढंग से कन्वर्ट नहीं कर पा रहा, एक और लगा लो, ठीक है। तो आइए बात करते हैं इसके क्या कारण है। Sir either the focal length of the eye lens is too long. Focal length ज्यादा होने का मतलब क्या है, देखो समझो, जब भी लाइट रे आती है कॉन्वेक्स लेंस के पास में, उत्तल लेंस के पास में, जहां पर कन्वर्ज करता है ना, उस पॉइंट को बोलते हैं फोकस पॉइंट, और लेंस से फोकस पॉइंट के बीच की डिस्टेंस कहलाती है फोकल लेंथ। दोस्तों अगर ये ढंग से कन्वर्ज नहीं कर पा रहा, बहुत पीछे जाके लाइट रे कन्वर्ज हो रही है, तो फोकस पॉइंट यहां पर मिलेगा। तो अब मैं बोल सकता हूं फोकल लेंथ क्या हो गई, ज्यादा हो गई ना, ठीक है। तो कारण क्या हो सकता है, आई ये जो फोकल लेंथ है इसका ज्यादा हो जाना, या फिर आप लोग बोल सकते हो कन्वर्जिंग पावर कम हो जाना, या आई बॉल का साइज कम हो जाना, ठीक है। फिर सर करेक्शन क्या करें, करेक्शन एक ही है, क्या कर रहा है ये कॉन्वेक्स लेंस अकेला काम नहीं कर पा रहा था ना, पीछे जाके कन्वर्ज कर रहा था, एक और लगा दो कॉन्वेक्स लेंस, दो लेंस मिलके कन्वर्ज करेंगे तो इधर आके कन्वर्ज हो जाएगी।
आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। दोस्तों क्विक रिवीजन करवा देता हूं। नॉर्मली क्या होता है, इमेज बनती है रेटिना पर, लेकिन जिस व्यक्ति को मायोपिया होता है, निकट दृष्टि दोष होता है, वहां पर लेंस के निकट में ही बन जाती है। जिसको हाइपर, ये आप लोग का हाइपरोपिया बोल दो, हाइपरमेट्रोपिया बोल दो, फार साइटनेस बोल दो, लॉन्ग साइटनेस बोल दो, बात एक ही है। इसमें जो इमेज बनती है वो लेंस से काफी दूर बनती है, रेटिना के पीछे बनती है। दोस्तों दो डिजीज और है, है ना, मैं उनको समझाता हूं, सॉरी तीन डिजीज और है, उसमें से एक है प्रिस्बो प्रिस्बायोपिया। दोस्तों होता क्या है, जैसे जैसे एज होती है ना, उस समय होता क्या है, देखो हमारी Human Eye में होता क्या है, जो लेंस है ना, लेंस के ऊपर और नीचे क्या है, मसल्स है। ये क्या करती है, लेंस को कॉन्ट्रैक्ट करती है, लेंस को रिलैक्स करती है। इस प्रकार से लेंस को कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करती है कि जो लेंस होता है ना, वो प्रॉपरली लाइट रे को एक रेटिना पर कन्वर्ज कर दे। लेकिन कई बार क्या होता है, जैसे जैसे हमारी एज होती है, इन सिलेरी मसल्स की काम करने की क्षमता कम होती है। कई बार इसको दबा के छोड़ देती है, कई बार खींच के छोड़ देती है। जैसे मान लो जब आपकी सिलेरी मसल्स दबाएगी ना, तो कॉन्वेक्स लेंस ऐसा हो जाएगा, थोड़ा मोटा सा हो जाएगा, तो लाइट रे को पास में ही कन्वर्ट कर देगा। और कई बार बहुत ज्यादा खींच दिया तो लाइट रे को ये बहुत पीछे जाके कन्वर्ट करेगा। यानी दिक्कत ये हो रही है, कभी निकट की वस्तु साफ दिखाई दे रही, दिखाई नहीं दे रही, कभी दूर की वस्तु साफ नहीं दिखाई दे रही, मिक्सचर हो गया मायोपिया का और हाइपरमेट्रोपिया का। तो इसमें कौन सा लेंस लगाना पड़ेगा, दोनों लगाओ, कॉन्वेक्स भी लगाओ, कॉन्केव भी लगाओ। तो ऐसे लेंस को बोलते हैं बाईफोकल लेंस, ठीक है। तो एज के साथ में ये वाली समस्या आती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसमें आप लोग पास का दूर का दोनों का ही आप लोग देख नहीं पाते, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को क्या करना है, है ना, ना पास का दिखाई दे रहा ना दूर का दिखाई दे रहा, तो इसके लिए आप लोग बाईफोकल लेंस लगाओगे, है ना, ऐसा बनता है इसमें। तो इससे तो आप लोगों को पास वाली चीजें साफ दिखाई दे देगी, इससे आप लोगों को दूर वाली चीजें साफ दिखाई दे देगी, ठीक है। आ जाओ दोस्तों, एक डिजीज होती है ग्लूकोमा। ग्लूकोमा में क्या होता है, होता क्या है मैं आप लोगों को बताता हूं। देखो ये हमारी Human Eye है, ध्यान से आप लोग समझिएगा। अरे कितना गंदा डायग्राम बनाया है, देखो मैं बताता हूं आपको। देखो ठीक है, ये रहा कॉन्वेक्स लेंस, उत्तल लेंस, बहुत बढ़िया। मैंने आपको क्या बताया, यहां पर एक लिक्विड भरा होता है जिसका नाम क्या है, विट्रियस ह्यूमर। हिंदी में आप लोग क्या बोलोगे, काचाभ द्रव, ठीक है। दोस्तों जब प्रकाश किरणें आपके इस कॉन्वेक्स लेंस, उत्तल लेंस में जाती है, तो कॉन्वेक्स लेंस क्या करता है, इस प्रकाश रे को कन्वर्ट कर देता है, कहां पर मिलाता है, रेटिना पर मिलाता है। दोस्तों रेटिना से ये जो ब्रेन में जो सिग्नल जाते हैं ना, वो एक नली से, एक वायर से जाते हैं। इस वायर का नाम है ऑप्टिक नर्व।
यानी आपकी ऑप्टिक तंत्रिका। कई बार इस लिक्विड का प्रेशर बहुत ज्यादा होने की वजह से ये ऑप्टिक नर्व आपकी डैमेज हो जाएगी, जिसकी वजह से ब्रेन में सिग्नल ही नहीं जाएंगे, आपको कुछ चीजें दिखेगी ही नहीं। तो इसी डिजीज को बोलते हैं ग्लूकोमा। इसमें आपकी जो ऑप्टिक तंत्रिका है ना वो डैमेज हो जाती है, आपको दिखेगा नहीं, अंधे हो जाओगे आप, ठीक है। एक है दोस्तों कैटरेक्ट यानी मोतियाबिंद। सर मोतियाबिंद में क्या होता है? मोतियाबिंद में जो आपका लेंस होता है ना ये थोड़ा सा ब्लर हो जाता है, ठीक है। मैं आप लोगों को बताता हूं, ये जो लेंस होता है ना इसमें आपका धुंधला पड़ जाता है, ये क्लियर है क्या? लेंस धुंधला पड़ जाता है तो इमेज आपको ढंग से दिखेगी नहीं, चीजें ब्लर ब्लर दिखेगी आपको। ये सर्जरी के माध्यम से सही किया जाता है। दोस्तों मजा आ गया, Human Eye का स्ट्रक्चर समझा दिया। देखो एक बहुत बेहतरीन चीज बताता हूं मैं आप लोगों को। अरे कहां गया, अरे कहां गया स्ट्रक्चर Human Eye का? मैंने आज है ना एक बहुत शानदार चीज देखो, ये मैंने ना आज एक नया एक्सपेरिमेंट कर रहा था, चल नहीं पाया। सर क्या था एक्सपेरिमेंट थोड़ा बताओ। ये तो सर अ-, अभी कहां से आ गया? देखो आ, देखो एक नया एक्सपेरिमेंट कर रहा था यार, वो चल नहीं पाया, पता नहीं क्यों। मैंने ये करता जैसे मैं वन पे क्लिक करूंगा ना ये आ जाएगा। अभी नया नया सीखा है मैंने, कोई बात नहीं। नहीं नहीं नहीं, हाँ देखो आया ना अभी, देखो जैसे मैं टू पे क्लिक, जैसे मैं वन पे क्लिक करूंगा ये आ जाएगा। देखो टू पे क्लिक करूंगा, ये टू वाला क्या था ये आ जाएगा। ऐसा कुछ सीखा था मैंने। थ्री पे जैसे क्लिक करूंगा ये देखो आ गया। फोर पे जैसे क्लिक करूंगा ये आ जाएगा, कॉर्निया ये है ना। ये फिफ्थ क्या है, जैसे क्लिक करूंगा ये आ जाएगा। उस समय चल नहीं पाया, कोई बात नहीं, अभी भी सीख रहे हैं। सिक्स नंबर का क्या है, जैसे इस पर क्लिक करूंगा ये आ जाएगा, सिलरी मसल्स है। सेवन नंबर का ये क्या है, जैसे क्लिक करूंगा ये आ जाएगा, है ना, ऐसे। अच्छा है ना। चलिए दोस्तों, आप लोगों को पता है जनरल science का फाउंडेशन बैच शुरू हो चुका है। मात्र मात्र सात सौ निन्यानवे रुपए में ऐसी science पढ़ोगे कि railway का कोई सा भी एग्जाम हो, आप लोगों का science का एक क्वेश्चन भी गलत नहीं होने वाला, पूरा हंड्रेड परसेंट Marks लेकर आने वाले हैं। पूरा फाउंडेशन बैच बिल्कुल लाइव, डेली एक बजे जुड़ना मत भूलो, ठीक है। आप लोगों का हर एक सब्जेक्ट में इसमें कराऊंगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, एनवायरनमेंट, सब कुछ। डेली लाइव क्लास है, इनकेस आपकी अगर मिस होती है तो आप लोगों को रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। हर आप लोगों का कॉन्सेप्ट मिलेगा, पूरा एनसीईआरटी पर आधारित होगा। एनसीईआरटी की लाइन बाय लाइन को कवर कर रहा हूं। अभी आप देखो मैटर वाला चैप्टर स्टार्ट किया है, उसमें भी कितनी सारी चीजें मैंने बताई है। हर चैप्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करेंगे, एक साल की आप लोगों को वैलिडिटी मिलेगी और दोस्तों आपको टेस्ट सीरीज भी फ्री मिलेगी। जैसे एक चैप्टर पूरा कंप्लीट होगा उसका जाके आप लोग टेस्ट लगाना, ग्राफिक रिच पीडीएफ भी मिलेगी। ज्वाइन कैसे करना है, प्ले स्टोर पर जाइए, science magnet ऐप इंस्टॉल करिए, इसके कोर्स वाले सेक्शन में जब जाओगे यहाँ पर आप लोग का कोर्स आ जाएगा। Railway general science foundation batch दो हजार चौबीस लाइव पे क्लिक करना, जैसे आप लोग क्लिक करोगे कोर्स मिल जाएगा, इस पर जाके बाय नाउ कर लीजिएगा। ठीक है, कोई दिक्कत आ रही है इस नंबर पर आप लोग संपर्क कर सकते हो। Thank you so much.